Guys welcome back to my channel Vishu design. So guys आज की एडिटिंग वीडियो में आपके लिए जय श्री राम कंसेप्ट वाली एडिटिंग लेकर आया हूँ, क्योंकि गाइस ये एडिटिंग इस समय बहुत चल रही है। सो गाइस इसलिए मैं इस एडिटिंग को लेकर आया हूँ। गाइस इस फोटो को एडिट करने के लिए मैं दो एप्लीकेशन यूज करूंगा, पहला होगा पिकार्ट्स एंड दूसरा होगा लाइटरूम। तो गाइस ये जैसे कि देख सकते हो, ये जो मेरा फोटो है एडिट करने के बाद का ये फोटो है। एंड गाइस जो ओरिजिनल फोटो है कुछ इस तरीके से है, जैसे कि आप लोग देख सकते हो। गाइस इस फोटो का मैं बैकग्राउंड इरेज कर लूंगा। बैकग्राउंड कैसे इरेज करते हैं उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में ऐड कर दूंगा, वो वीडियो आप लोग देख लीजिएगा। एंड गाइस सारा पीएनजी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से आप लोग जाके डाउनलोड कर सकते हो। तो गाइस आप लोग वीडियो पूरा देखो एंड बहुत इंटरेस्टिंग एंड बहुत ईजी एडिटिंग वीडियो है। तो चलिए गाइस बिना लेट किए हम वीडियो की ओर चलते हैं। सो गाइस सबसे पहले जो मेरा स्टेप होगा, सबसे पहले मेरा ये जो बैकग्राउंड है उसको हम शेयर कर लेंगे पिकार्ट्स में। जैसे कि आप लोग देख सकते हो मैंने शेयर कर लिया है। शेयर करने के बाद गाइस हम ऐड फोटो पे आएंगे और जो मेरा फोटो रहेगा, जो इरेज किया हुआ फोटो रहेगा, जैसे कि मैंने कर लिया है पहले से इरेज, बैकग्राउंड कैसे इरेज करते हैं उसका लिंक मैं अपने डिस्क्रिप्शन में ऐड कर दूंगा, वहां से आप लोग जाके वो वीडियो जरूर देख लेना। तो गाइस इरेज करने के बाद फोटो आपको कुछ इस तरीके से सेट करना है, जैसे कि आप लोग देख सकते हो मैंने कर लिया है। आप लोग अपने फ़ोटो के अकॉर्डिंग इसको अच्छे तरीके से एडजस्ट कर लेना। इतना करने के बाद गाइस आपको यहाँ से क्या करना है, डन कर देना है। डन करने के बाद गाइस आप फिर से आओगे ऐड फोटो पे। ऐड फोटो पे आने के बाद गाइस आपको ये ऐड करना है ये वाली पीएनजी जो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा। आपको यहाँ इसको कुछ इस तरीके से यहाँ से ऐड कर लेना है, जैसे कि मैंने कर लिया है। उसके बाद आपको यहाँ से कर देना है डन। डन करने के बाद गाइस आप फिर आओगे ऐड फोटो पे एंड गाइस जो लेंस वाली ये कलर लेंसिंग है इसको आप आओगे एडजस्ट में। एडजस्ट में आने के बाद गाइस जो इसका सिचुएशन है आप इसको कर दोगे माइनस हंड्रेड। उसके बाद यहाँ से आप कर दोगे डन। डन करने के बाद गाइस आपको थोड़ा सा लेंस को ब्लर करना है, तो आप इफेक्ट वाले ऑप्शन पे आके ब्लर वाले आइकन पे क्लिक करके आप इसको ब्लर कर देना हल्का सा। एंड यहाँ से डन करने के बाद आप यूज करना ब्लेंड एंड कर देना स्क्रीन। यहाँ से आपको हल्का सा इफेक्टिंग डाल देना है ऊपर वाले पोर्शन से और यहाँ से इसको कर देना है डन। डन करने के बाद गाइस आप आओगे ऐड फोटो पे। मेरे पास गाइस दो पीएनजी है जय श्री राम वाली, तो एक इंग्लिश में है एक हिंदी में है। तो आपको गाइस जो बेटर लगेगा आप वो ऐड कर लेना, आप जहाँ चाहो इसको ऐड कर लेना। लेकिन फ़िलहाल ये जो हिंदी वाली पीएनजी है ये मुझे ज़्यादा बेटर लग रही है, तो मैं इसको यहाँ पे ऐड कर लेता हूँ कुछ इस तरीके से। ऐड करने के बाद गाइस आप अपने अकॉर्डिंग इसको ऐड कर लेना अच्छे तरीके से। और यहाँ से ऐड करने के बाद गाइस आप लोग इसको कर दोगे डन। डन करने के बाद गाइस ये पिकार्ट का वर्क मेरा कंप्लीट हो गया है। अब इस फोटो को हम शेयर कर लेंगे लाइटरूम में इफेक्टिंग के लिए। तो चलिए गाइस इस फोटो को हम शेयर कर लेते हैं लाइटरूम में।
सो गाइज जैसे कि आप लोग देख सकते हो मैं फोटो को शेयर कर लिया हूँ लाइटरूम में। एंड गाइज लाइटरूम में शेयर करने के बाद गाइज फोटो में आपको कुछ चेंज दिखेगा कि जो जय श्री राम वाली पीएनजी है मैं इसको यहाँ पे ऐड नहीं किया हूँ फोटो पे, क्योंकि गाइज जय श्री राम वाली पीएनजी अगर मैं ऐड कर देता हूँ तो जो मेरा इफेक्टिंग वाला वर्क है वो सही से नहीं होगा एंड जो कलर रहेगा वो भी चेंज हो जाएगा। तो गाइज आप लोगों से भी रिक्वेस्ट है, आप लोग इफेक्टिंग करने के बाद आप लोग पिकार्ट्स में जाके इफे मतलब पीएनजी ऐड करना। तो चलिए गाइज हम इफेक्टिंग वाला वर्क स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले जो मेरा स्टेप होगा, हम इस ब्राइटनेस वाले आइकन पे क्लिक करेंगे। अगर मेरे फेस पे लाइटिंग नहीं है तो हम एक्सपोजर को हल्का सा इंक्रीज कर देंगे, कंट्रास्ट को भी हल्का सा हम इंक्रीज कर देंगे एंड जो हाईलाइट है गाइस उसको हम माइनस में रख देंगे। एंड गाइस जो शैडो है उसको भी हम माइनस में रखते हैं एंड जो वाइट है उसको भी इंक्रीज कर देते हैं एंड जो ब्लैक है इसको भी हम इंक्रीज कर देते हैं। सेकेंड स्टेप में गाइस, सेकेंड स्टेप में आने के बाद जो वाइब्रेंस है उसको हम हल्का सा इंक्रीज कर देंगे एंड गाइस जो सेचुरेशन है उसको हम हल्का सा माइनस में रखते हैं। उसके बाद हम मिक्स यूज करेंगे गाइस। मिक्स में जो पहला टोन का जो ह्यू है उसको हम हल्का सा इंक्रीज कर देते हैं एंड जो इसका सेचुरेशन है इसको भी हम हल्का सा इंक्रीज करके जो लूमिनेंस है उसको हम हल्का सा इंक्रीज कर देंगे। सेकेंड टोन गाइस हम फेस के लिए यूज करते हैं। इसका जो लूमिनेंस है उसको हम हल्का सा इंक्रीज कर देंगे फेस पे लाइटिंग लाने के लिए। एंड गाइस उसके बाद हम थर्ड टोन यूज करेंगे। थर्ड टोन का यूज गाइस जो ह्यू है उसको हम माइनस में रखते हैं। उसके बाद गाइस हम इसमें कुछ टच नहीं करेंगे। उसके बाद ये जो ब्लू टोन है, इस ब्लू टोन का जो ह्यू है उसको हम थोड़ा सा माइनस में रख के जो सेचुरेशन है इसको हम हल्का सा इंक्रीज कर देंगे। उसके बाद यहाँ से हम डन कर देंगे गाइस। डन करने के बाद गाइस जो टेम्परेचर है, ये टेम्प है, इसको हम फोर पे कर देते हैं। फोर पे करने के बाद गाइस हम आएंगे थर्ड स्टेप में। थर्ड स्टेप में गाइस क्लैरिटी को हल्का सा इंक्रीज करके जो डैमेज है उसको भी हम दो पे कर लेते हैं या फोर पे। और जो विग्नेट है आपको माइनस करने की ज़रूरत नहीं है इसमें, अगर आप माइनस करना चाहो तो कर लेना अपने फ़ोटो के अकॉर्डिंग। इसमें भी मैं फ़िलहाल ट्वेल्व कर लेता हूँ। उसके बाद गाइस हम फोर्थ स्टेप यूज करेंगे फेस पे स्मूथनेस के लिए। तो आपको क्या करना है, शार्पिंग को इंक्रीज कर देना है एंड गाइस जो नॉइज रिडक्शन है इसको आप लोग इंक्रीज कर दोगे हल्का सा। एंड गाइस जो कलर नॉइज रिडक्शन है उसको भी आप लोग इंक्रीज कर दोगे। उसके बाद गाइस हम लास्ट स्टेप होगा जो मेरा, हम आएंगे प्रोफाइल्स वाले आइकॉन पे, इस वाले आइकॉन पे। इसमें हम क्या करेंगे गाइस, या तो आप लोग थर्ड आर्टिस्ट थर्ड यूज कर सकते हो या फिर आर्टिस्ट फोर यूज करके आप इसको हल्का सा माइनस कर कर देना।
माइनस कर दोगे गाइस तो आपके फ़ोटो पे फाइनली वो इफेक्ट आ जाएगा जो आप लोग थंबनेल देख रहे थे और जो ओरिजिनल फ़ोटो देख रहे थे। अगर आपके फेस पे हल्का सा लाइटिंग नहीं है तो आप लोग स्नैप स्पीड में जाके सिलेक्टिव टूल से यूज करके आप लोग कर सकते हो, या फिर पोर्ट्रेट मोड ऑन करके आप लोग कर सकते हो। तो फिलहाल तो ये फ़ोटो अच्छा है एंड बेस्ट है, नॉर्मल है। तो गाइस I hope कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा यार। अगर अच्छा लगा हो यार तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना, शेयर कर देना लिंक अपने दोस्तों के साथ। फिर मिलेंगे गाइस नेक्स्ट वीडियो में इससे अच्छे एडिटिंग के साथ। तब तक के लिए guys bye bye, take care.